Hello students, today will start chapter nine soil class seven science. तो इस चैप्टर का ये जो है आज हम फर्स्ट पार्ट जो है बना रहे हैं। Soil is one of the most important natural resources. Soil जो है वो बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट जो है नेचुरल रिसोर्स है। It provide anchorage to the plant and supplied water and nutrients. ये जो है प्लांट्स को वाटर और जो है न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड कराता है। It is the home of many organism. ये जो है बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स का जो है घर भी होता है। यहाँ पे बहुत सारे जो ऑर्गेनिजम्स हैं वो रहते हैं। Soil is essential for agricultural. Soil जो है वो एग्रीकल्चर मतलब खेती करने के लिए भी बहुत इम्पॉर्टेंट है। Agriculture provide food, clothing and shelter for all. Soil is thus an inseparable part of our life. इसलिए जो सॉइल है ये हमारी लाइफ का इनसेपरेबल पार्ट मतलब जिसको कि हम अपनी लाइफ से अलग नहीं कर सकते हैं। The earthy fragrance of soil after the first rain is always refreshing. और जब बारिश होने के बाद सॉइल से जो है एक अच्छी सी जो है स्मेल फ्रेग्रेंस आती है। अब यहाँ पे जो है ये डायग्राम दिखाया गया है children playing with the soil. बच्चे जो हैं सॉइल के साथ जो है खेलते हुए दिखाए गए हैं। अब यहाँ से देखते हैं 9.1 soil teeming with life. अब इसमें देखेंगे one day during the rainy season Paheli and Boojho observe an earthworm coming out of the soil. एक दिन जो है रेनी सीजन के समय पहेली और जो बूझो हैं वो ऑब्जर्व करते हैं कि एक अर्थवॉर्म है वो सॉइल से उनको निकलता हुआ दिखाई देता है। Paheli wondered whether there was another organism also in the soil. तो पहेली को ये देखकर बहुत आश्चर्य होता है और उसे लगता है कि क्या इसी तरह के और भी ऑर्गेनिज्म जो है सॉइल में होते हैं जैसा कि उसने अर्थवॉर्म को देखा था। अब यहाँ पे एक्टिविटी नाइन में है कलेक्ट सम सॉइल सैंपल। कुछ सॉइल के सैंपल को कलेक्ट करेंगे एंड ऑब्जर्व देम केयरफुली और उनको जो है ध्यान से ऑब्जर्व करेंगे। You can use a hand lens और इसको ऑब्जर्व करने के लिए आप लोग जो है हैंड लेंस का भी जो है यूज़ कर सकते हैं। एग्जामिन ईच सैंपल केयरफुली और हर एक सैंपल को जो है ध्यान से देखेंगे। जितने भी हमने सॉइल के सैंपल लिए हैं उसको जो है अच्छे से केयरफुली देखेंगे। फिल इन टेबल 9.1 और उसको जो है 9.1 में फिल करेंगे। Discuss your observation with your friend और आपने जो है क्या फील किया है वो अपने फ्रेंड्स के साथ डिस्कस करेंगे। Are the soil sample collect by your friend similar to ones collected by you. क्या जो आपके फ्रेंड ने सॉइल के सैंपल जो है कलेक्ट किए हैं और जो आपने किए हैं वो दोनों सेम हैं।
Boojho and Paheli have used soil in many ways. Boojho और पहेली जो है Soil को जो है बहुत जो है ढंग से यूज़ करते हैं। They enjoy playing with it, वो इसके साथ खेलते भी हैं। It is a great fun indeed, वास्तव में ये जो Soil के साथ जो है वो बहुत ही मज़ा करते हैं। Make a list of the uses of the soil. अब Soil के क्या-क्या यूजेस हैं उसकी जो है यहाँ पे लिस्ट बनाने को कहा गया। तो यहाँ पे एक टेबल दी हुई है 9.1, जिसमें कि यहाँ पे जैसा कि आप देख रहे हैं कि यहाँ पे सीरियल नंबर है, फिर Soil सोर्सेस मतलब Soil हमने कहाँ कहाँ से कलेक्ट की है, फिर plants, animal, any other observation, ठीक है। तो जैसे कि अब यहाँ पे बताया गया है पहले में कि गार्डन Soil, अगर हमने गार्डन Soil ली है तो उसमें क्या कोई जो है हमको प्लांट्स वगैरह देखने को मिलेंगे। तो अगर हमने गार्डन Soil ली है तो अब गार्डन की Soil जो है थोड़ी मॉइस्चर होती है, वहाँ वीड्स, ग्रास बहुत सारी चीज़ें होती हैं। तो यहाँ ग्रास तो आपको पहले से दिया है, फिर स्मॉल प्लांट्स, वीड्स यहाँ पे और भी लिख सकते हैं। अब हमारी गार्डन की Soil है उसमें आंट भी होंगी और दूसरे जो हैं अर्थवॉर्म वगैरह भी हो सकते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पे है एनी अदर इन्फॉर्मेशन, अब जो है दूसरी इन्फॉर्मेशन भी अगर कुछ है तो उसको भी यहाँ पे लिख सकते हैं कि गार्डन की जो Soil है वो ह्यूमस होती है, ऐसा भी कुछ आप यहाँ पे दे सकते हैं। Soil from the road side, अगर रोड साइड की Soil है उसके बारे में क्या होगा, तो वहाँ पे हमें कोई भी प्लांट्स वगैरह तो उसमें दिखेंगे नहीं। वो Soil कैसी होती है जो बहुत ड्राई होती है। एनिमल्स मतलब उसमें कुछ कुछ भी थोड़े बहुत इंसेक्ट वगैरह हो सकते हैं, ठीक है। और ये जो है थोड़ी एनी अदर में हम बोलेंगे कि यहाँ इसकी Soil में जो है थोड़ी सी ऐसी होती है, ड्राई होती है और रेत वाली होती है। Soil from the area where construction is going on, अब जहाँ पे कंस्ट्रक्शन हो रहा है वहाँ तो क्या होगा, वहाँ की Soil में तो सिर्फ ग्रेवल्स और रॉक्स वगैरह ही होंगे, वहाँ पे ऑर्गेनिज्म छोटे कुछ हो भी सकते हैं, आंट वगैरह, या कुछ नहीं भी हो सकते हैं। तो इस तरह से जो है यहाँ पे टेबल हमने देखी है कि हमने मतलब कहाँ से Soil ली है, जिस जगह से हमने Soil ली है उसी के जो अकॉर्डिंग है वहाँ पे चीज़ें जो है उसमें प्लांट्स या एनिमल हमें देखने को मिलते हैं। तो अब इसके बाद हम लोग अपने सेकंड पेज में आ जाते हैं। यहाँ पे पहली कह रही है I wondered why I found some pieces of plastic article and polythene bags in the soil sample collected from the road side and the garden. कि अगर हम गार्डन या फिर रोड साइड से कोई भी जो है Soil का जो है कलेक्ट करते हैं तो उसमें हमको जो है प्लास्टिक के आर्टिकल्स या पॉलीथीन बैग्स वगैरह क्यों मिलते हैं। Polythene bags and plastic pollute the soil, जो पॉलीथीन बैग्स और प्लास्टिक्स होते हैं वो हमारी Soil को पॉल्यूट करते हैं। They also kill the organism, और ये जो हैं ऑर्गेनिज्म को भी मार देते हैं। That is why there is a demand of ban of polythene bags and plastic, इसीलिए लोग जो है इसको बैन मतलब इसको बंद करने की डिमांड करते हैं।
Other substance which pollute the soil are the number of waste product, chemicals and pesticide. और भी बहुत सारे ऐसे सब्सटेंस हैं जो कि हमारे Soil को पॉल्यूट करते हैं, जैसे कि वेस्ट प्रोडक्ट हो गए, केमिकल्स हैं, पेस्टिसाइड हैं, ये भी हमारी जो है Soil को पॉल्यूट करते हैं। Waste product and chemicals should be treat before they are released into the soil. ये जो हमारे वेस्ट प्रोडक्ट हैं, जो केमिकल्स हैं, जब इनको जो है रिलीज़ किया जाता है Soil में, उसके पहले उसको जो है ट्रीट कर लेना चाहिए। ट्रीटेड मतलब उनको साफ़ करके ही इसमें छोड़ना चाहिए। The use of pesticide should be minimise. और जितने भी हम प्लांट्स वगैरह में जो पेस्टिसाइड डालते हैं उसको भी हमें मिनिमाइज मतलब कम से कम यूज़ करना चाहिए, जिससे कि हमारी जो Soil है वो ख़राब ना हो। अब जो है इसके नीचे देखते हैं, I have seen pot and toys made up of soil in the haat bazaar. मतलब वो जो कह रहा है हाट बाज़ार में हमने देखा कि जो है कुछ भी जो बहुत सारे खिलौने हैं और बहुत सारे पॉट हैं जो कि मिट्टी के बने हुए हमें दिखाई देते हैं। अब Soil प्रोफाइल देखते हैं। Soil is composed of distinct layer. Soil जो है कई लेयर की बनी होती है। Perform the following activity to find out how these layers are arranged. तो अब यहाँ पे एक एक्टिविटी जो है 9.2 जो है हम लोग अभी देखेंगे, जिसमें कि बताया गया है how these layer are arrange. तो ये जो जितनी भी लेयर है वो किस तरह से अरेंज होती हैं। टेक ए लिट, अब यहाँ पे एक्टिविटी 9.2 देखते हैं। टेक ए लिटिल Soil, थोड़ी सी हमें Soil लेनी है। Break the clumps with your hands, और ये इस जो Soil थोड़ी सी ऐसी ढेले की तरह बंधी होती है उसको क्या करेंगे हम हैंड से उसको तोड़ेंगे और हैंड टू पाउडर इट, और इसको पाउडर के फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे। Now take a glass tumbler, और एक जो है ग्लास टम्बलर लेंगे, उसमें क्या करेंगे 3 क्वार्टर फिल्ड विथ वाटर, और उसमें जो है 3/4 जो है उसमें हम पानी भर देंगे। अब यहाँ पे देखिए, and then add a handful of soil to it. अब उसमें एक मुट्ठी भर के हम Soil मतलब उसमें डाल देंगे, मिट्टी को डाल देंगे। Stir it well with a stick, और एक छड़ी की हेल्प से क्या करेंगे उसको हम स्टिर मतलब अच्छे से मिक्स करेंगे। Now let it stand undisturbed for some time, और कुछ देर तक उसको बिल्कुल हम हिलाए डुलाए बगैर, अनडिस्टर्ब मतलब उसको बिल्कुल भी डिस्टर्ब नहीं करेंगे, ऐसे ही रखा रहने देंगे। Afterward observe it and answer the following question, और उसके बाद जो है हम उसको क्या करेंगे, ऑब्जर्व करेंगे, और कह रहा है कि इसके बाद आंसर यहाँ पे कुछ पूछे गए हैं, आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन। अब यहाँ पे देखो ये डायग्राम दिखाया गया है जिसमें कि एक ग्लास टम्बलर में हमने जो है 3/4 वाटर लिया था और उसमें जो है कई लेयर्स यहाँ पे हमें दिखाई दे रही हैं। जैसे कि हम अगर ऊपर देखें तो ये ह्यूमस हो गया, यहाँ पे हमें जो टॉ-, सबसे ऊपरी दिखाई दे रही है ह्यूमस, फिर water, clay, sand and gravels. तो इस तरह हमको जो जब बहुत देर तक हम ग्लास में जो है इसको अनडिस्टर्ब छोड़ देते हैं तो सा-, Soil जो है वो लेयर ऑफ Soil मतलब कई लेयर में हमें दिखाई देती है। Do you see layers of Particles of different sizes in the glass tumbler. तो इसमें जो हमें पार्टिकल्स दिखाई दे रहे हैं क्या वो अलग-अलग साइज के हैं, पूछा जा रहा है। Draw a diagram showing these layer. कह रहा है इस ये जो आपको इसमें दिखाया, दिखाई दे रहा है जो ग्लास टम्बलर में, उसका आपको एक डायग्राम बनाना है इसकी लेयर्स का। Are there some dead rotting leaves और animal remains floating on the water. क्या इस ग्लास टम्बलर में कोई भी जो है डेड ऑर्गेनिज्म या लीव्स वगैरह कुछ फ्लोट करती हुई दिखाई देती हैं? The rotting dead materials in the soil is called humus. और अगर इस तरह की कुछ दिखाई देती हैं तो उसको हम क्या बोलते हैं? ह्यूमस बोलते हैं। You probably know that the soil is formed by breaking down the rocks by the action of winds, water and climate. ये जो Soil होती है, जैसा कि हमें पता है कि ये कैसे बनती है, जो बड़ी-बड़ी रॉक्स होती हैं तो वो क्या होती हैं, जब विंड बहुत तेज हवा चलती है, पानी के उससे, या फिर क्लाइमेट चेंज जब होता है क्लाइमेट से, तो ये सारे जो ये सारे प्रोसेस क्या कहलाते हैं? वेदरिंग। इनको हम कहते हैं, this process is called weathering. मतलब जो रॉक्स होती है जब विंड, वाटर और क्लाइमेट इनके द्वारा जो है वो Soil में कन्वर्ट होती है और इस प्रोसेस को हम लोग वेदरिंग बोलते हैं। The nature of any soil depends upon the rocks from which it has been formed. तो किसी भी Soil का जो नेचर है, मतलब नेचर मतलब वो किस तरह की Soil है, किस पे डिपेंड करता है कि वहाँ की रॉक्स कैसी है, मतलब वो किस रॉक्स से बनी हुई है, and the type of vegetation that grow in it, और उसमें किस तरह की जो है वेजिटेशन ग्रो हो रही है। A vertical section through different layer of the soil is called soil profile. और यहाँ पे अगर इसका हम Soil का एक वर्टिकल सेक्शन देखें, अगर हम यहाँ पे Soil का एक वर्टिकल सेक्शन देखें तो उसमें जितनी भी हमें लेयर दिखाई देती हैं उसको हम क्या बोलते हैं? Soil profile. A vertical section through different layer of soil is called soil profile. Each layer differ in feel, मतलब हर एक लेयर जो है वो अलग-अलग हमें दिखाई देती है, उसका जो टेक्सचर होता है वो अलग-अलग होता है। अब हम लोग अपने जो है नेक्स्ट पेज में जो है आ जाते हैं, नेक्स्ट पेज में देखते हैं। तो जितनी भी हमें जो लेयर्स दिखाई देती हैं, जो इसकी वर्टिकल लेयर, उनका मतलब टेक्सचर अलग होता है, फिर उनका कलर अल-, कलर भी अलग होता है, डेप्थ मतलब उनकी जो किस किस डेप्थ में है वो भी अलग है, कुछ ऊपर की तरफ होंगी, कुछ एकदम अंदर होंगी, एंड केमिकल कंपोजिशन, ये सारी चीज़ें उनकी जो है अलग-अलग होती हैं। These layer are referred to as horizon, और इन जो जितनी भी लेयर्स हैं उसको हम क्या बोलेंगे, होरिजन्स बोलते हैं, जो कि यहाँ पे हमारे फिगर 9.3 में दिखाया गया है। तो अब हम अपना फिगर को देख लेते हैं। यहाँ पे जो है ये डायग्राम हमारा Soil प्रोफाइल का दिखाया गया है, जिसमें अलग-अलग हमें होरिजन दिखाए गए हैं, ए होरिजन, बी, सी होरिजन और सबसे नीचे जो है बेड रॉक है। तो अब इसके बारे में भी हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। इसके बारे में देखेंगे यहाँ नीचे, we usually see the top layer of the soil. हम लोग जो अक्सर जहाँ पे हम लोग रहते हैं तो हम लोग सॉइल का सिर्फ ऊपर का ही जो है वो टॉप लेयर ही उसकी देखते हैं, not the layer below it, और इसकी उसके नीचे कौन सी लेयर है वो हम नहीं देखते हैं। If we look at the sides of a recently dug ditch we can see the inner layer of the soil. अगर कहीं पे कुछ खुदाई वगैरह हो रही हो बहुत गहराई तक तो फिर हम सॉइल की ये सारी लेयर को देख सकते हैं। Such a view enable us to observe the soil profile. और अगर यहाँ पे कहीं पे भी डिग किया गया हो कोई गड्ढा वगैरह तो इस, इसमें जो है हमें क्या दिखाई देता है, इसके जो व्यू में जो है हम ऑब्जर्व कर सकते हैं कि सॉइल का प्रोफाइल उस प्लेस में कैसा है। Soil profile can also be seen while digging a well. जब कोई कुएँ की खुदाई होती है तब भी हम सॉइल प्रोफाइल को बहुत अच्छे से ऑब्जर्व कर सकते हैं। और laying of foundation of building या फिर कोई बिल्डिंग वगैरह जब बनाई जाती है, it can also be seen at the side of the road, on hills और at the steep river bank. मतलब जो अगर हम रोड साइड वगैरह में जब हिल वगैरह होते हैं तो वहाँ पे उसको हम देख सकते हैं, या फिर स्टीप रिवर बैंक वगैरह में भी हमें ये मतलब जब रिवर बैंक जो बहुत गहरे होते हैं उसमें भी हम ये देख सकते हैं। The upper most horizon is generally dark in colour. अब इसमें जितने भी हमें लेयर दिखाई देते हैं उसको हम एक एक करके देखेंगे। तो इसका जो अपर मोस्ट पोर्शन होता है वो थोड़ा डार्क होता है, as it is rich in humus. अब वो डार्क क्यों होता है? क्योंकि वो जो है उसमें ह्यूमस जो है बहुत ज़्यादा होती है और मिनरल्स भी बहुत होते हैं। अब आगे देखते हैं, the humus makes the soil fertile. ये जो ह्यूमस है वो सॉइल को फर्टाइल बनाता है and provide nutrients to growing plants, और ये जो इसमें प्लांट ग्रो करते हैं उनको न्यूट्रिएंट प्रोवाइड कराता है। This layer is generally soft, porous and can retain more water. और ये जो लेयर होती है वो अधिकतर कैसी होती है, मतलब सॉफ्ट होती है, पोरस मतलब इसमें छेद होते हैं, and can retain more water, और इसमें जो है ज़्यादा से ज़्यादा जो है वाटर रुक सकता है। It is called top soil. इसको हम लोग टॉप सॉइल या फिर ए होरिजन के नाम से जानते हैं। तो अभी डायग्राम में हम लोग यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे ये जो डायग्राम है इसमें देखिए ये ए होरिजन दिखाया गया है। तो इस वाले डायग्राम में हम देखेंगे इसमें जो है इसकी सॉइल कैसी होती है, सॉफ्ट होती है, पोरस मतलब इसमें छेद होते हैं जिसमें एयर रह सकती है और प्लांट जो है वो क्या कर सकते हैं, एयर वगैरह इससे ले सकते हैं। और इसमें से जो वाटर है वो भी होल्डिंग कैपेसिटी ज़्यादा होती है, जिससे कि ये प्लांट जो है अच्छे से ग्रो कर सकते हैं। तो ये हमारा ए होरिजन हो गया जो कि बहुत ज़्यादा कैसा होता है, ह्यूमस इसमें ज़्यादा होती है और ये बहुत फर्टाइल होता है। अब आगे देखते हैं, This provide shelter for many living organism. और ये जो ए होरिजन है, ये जो है यही जो है बहुत सारे ऑर्गेनिज्म को शेल्टर प्रोवाइड कराता है, such as worms, rodent, moles and beetles. जितने भी ये ऑर्गेनिजम्स हैं सब इसी जो है हमारी किसमें ए होरिजन वाले में रहते हैं। The roots of small plants are embedded entirely in the top soil. और ये जो हमारी टॉप सॉइल है जिसको हम ए होरिजन अभी हमने दिखाया था, उसमें जो जितने भी छोटे-छोटे जो प्लांट्स होते हैं उनकी रूट्स जो है उसी में जो है रहती हैं। The next layer has a lesser amount of humus. अब इसके जो नीचे की जो नेक्स्ट लेयर होती है उसमें जो होती है थोड़ी कम ह्यूमस होती है, बट मोर मिनरल्स, लेकिन मिनरल्स जो हैं बहुत ज़्यादा होते हैं। This layer is generally harder, ये जो लेयर है वो थोड़ी हार्ड होती है and more compact and is called B horizon. Compact मतलब इसके जो पार्टिकल्स हैं वो थोड़े पास पास होते हैं, इसके बीच में एयर जो है थोड़ी कम होती है and is called B horizon, और इसको हम लोग बी होरिजन कहते हैं या फिर इसको मिडिल लेयर के नाम से भी जानते हैं। तो इस, इसमें क्या हो गया, इसमें हमारा ह्यूमस थोड़ा कम होता है, मिनरल्स थोड़े ज़्यादा होते हैं और ये कैसी होती है, कॉम्पैक्ट होती है, ठीक है। The third layer is the C horizon. जो हमारी थर्ड लेयर होती है वो सी होरिजन होती है, which is made up of small lumps of rocks, जिसमें कि रॉक्स के जो है छोटे-छोटे लम्स होते हैं विथ क्रैक्स, और उसमें जो है क्रैक्स भी होते हैं। क्रैक्स एंड क्रिवाइसेस मतलब उसके अंदर जो है उस रॉक्स में दरारें भी होती हैं। ये हमारा जो है सी होरिजन होता है। अब हम लोग अपने नेक्स्ट जो है पेज में आ जाएँगे। Below this layer is the bed rock. अब इस जो हमारी अभी हमने सी होरिजन की बात की, जहाँ पे, जहाँ पे क्या हमने बताया था, जो लम्स होते हैं रॉक्स के और उसमें क्रैक्स वगैरह भी होते हैं, इसके नीचे की लेयर जो होती है वो क्या कहलाती है, bed rock, which is hard and difficult to dig with spade. और उसको जो है हाथों से जो जिससे खुदाई की जाती है स्पेड से, उससे खोदना इसको कठिन होता है। तो इस वाले डायग्राम में यहाँ पे जो ये डायग्राम फिगर 9.3 है, इसमें Soil प्रोफाइल जो है दिखाई गई है। इसमें अभी हमने आपके साथ सारे जिस जितने भी इसके हॉरिजन्स हैं वो अभी आपके साथ डिस्कस किए हैं। ए होरिजन जिसमें कि प्लांट अच्छे से ग्रो करते हैं, बी होरिजन जिसमें ह्यूमस कम मिनरल्स ज़्यादा होते हैं, और ये जो होती है इनके इस बीच में जो है ये कॉम्पैक्ट भी होती है। सी होरिजन जिसमें कि क्या अभी हमने बताया कि इसमें रॉक्स होते हैं क्रैक्स के साथ। फिर ये जो लास्ट वाला जो बेड रॉक्स है इस ये जो है बहुत हार्ड होती है और इसको जो है खुदाई करना भी जो है बहुत मुश्किल होता है। तो ये हमारा जो है अलग अलग यहाँ पे Soil की जो है लेयर्स दिखाई गई हैं। अब हम लोग पढ़ेंगे Soil टाइप्स, मतलब Soil जो है कितने तरह की होती है। As you know weathering of rocks produce small particles of various material. जैसा कि अभी हमने स्टार्टिंग में बताया कि जो As you know the weathering of rocks produce small particles of various material. मतलब जब रॉक्स वेदरिंग से जो क्या होता है, विंड से, वाटर से, इन सबसे जब रॉक्स जो हैं इस जो छोटे छोटे पार्टिकल्स में टूट जाती है। These include sand and clay. और वो जो मटेरियल, जो वेरियस मटेरियल्स होते हैं उसमें क्या होता है, सैंड और क्ले दोनों होते हैं। The relative amount of sand and clay depends upon the rock from which the particle were formed. अब ये जो इसमें, इसमें जो सैंड और क्ले का जो उसमें कितना अमाउंट होता है ये डिपेंड करता है कि किस रॉक्स की वेदरिंग से जो है वो Soil बनी है, उसी के हिसाब से वहाँ पे उसमें सैंड और रॉक्स होती है। Depends upon the rocks from which the particles were formed, that is the parent rock. और जिससे ये बनी होती है उस रॉक को हम क्या बोलते हैं, parent rock. The mixture of rock particles and humus is called the soil. तो जो हमारी रॉक का मिक्सचर होता है पार्टिकल्स का और उसमें जो ह्यूमस होते हैं उसी को हम लोग Soil कहते हैं। The living organism such as bacteria, plant root and earthworm are also important part of any soil. अब किसी भी Soil में जो है बैक्टीरियाज, ऑर्गेनिज्म, अर्थवॉर्म भी होते हैं, तो ये एक इनके बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट हैं। The soil is classified on the basis of the portion of particles of various sizes. अब जो Soil को अगर हम क्लासीफाइड करें तो उसमें जो है क्या होगा, पार्टिकल्स के क्या-क्या साइज़ हैं, मतलब छोटे साइज है या बड़े साइज है, उसके अकॉर्डिंग इसको जो है हम क्लासीफाई कर सकते हैं। If soil contains greater proportion of big particles, अगर किसी भी Soil में बड़े-बड़े जो हैं पार्टिकल्स हैं तो ऐसी Soil को हम लोग क्या बोलेंगे, सैंडी Soil. ऐसी Soil को क्या बोलेंगे, sandy soil. If the soil contains greater portion of big particles, अगर किसी Soil में जो बिग जो पार्टिकल्स हैं वो बड़े-बड़े हैं तो उसको हम लोग सैंडी Soil कहते हैं। If the proportion of fine particle is relatively higher, अगर किसी Soil में जो है फाइन पार्टिकल्स का प्रोपोर्शन ज़्यादा है then it is called clay soil, तो उसको हम क्या बोलते हैं, क्ले Soil. तो अभी हमने सैंडी Soil देखी जिसमें कि जो है उसका जो पार्टिकल्स हैं अगर बड़े-बड़े हैं तो सैंडी है, और अगर उसके जो पार्टिकल्स हैं फाइन हैं तो क्ले है। If the amount of large and fine particles is about same, और अगर किसी भी Soil में जो हमारा उसका अमाउंट है लार्ज एंड फाइन पार्टिकल्स का वो दोनों सेम है, ना तो फाइन ज़्यादा है और ना ही लार्ज ज़्यादा है, दोनों कैसे हैं, इक्वल हैं, सेम है, then the soil is called loamy. तो ऐसी Soil को हम लूमी कहेंगे। तो हमने देखा अभी हमने कौन-कौन सी देखी, सैंडी Soil, क्ले Soil और लूमी Soil. तो अब इसके बाद आगे चलते हैं। The size of the particle in a soil has an influence on its property.
तो अब कह रहा the size of the particles in a soil has an influence on its property, मतलब उसकी, उसका जो साइज है उसकी प्रॉपर्टीज के हिसाब से होगा। Sand particles are quite large, जो सैंड के पार्टिकल्स होते हैं वो थोड़े बड़े होते हैं। They can not fit close together, और ये जो है आपस में जो है सटे हुए नहीं होते, इनके बीच में क्या होता है, गैप होता है। So there are large space between them, these space are filled with air, और इसके बीच में एयर होती है। We see that the sand is well aerated, इसीलिए हम कहते हैं जो सैंड है वो वेल एरेटेड, मतलब उसके बीच में जो है एयर बहुत ज़्यादा होती है। एरेटेड मतलब बीच में एयर होती है। वाटर कैन ड्रेन क्विकली, और अगर इस सैंड में अगर हम पानी डालें तो इस एयर जो बीच में है उसकी वजह से जो है उसमें पानी रुकता नहीं है, वो तुरंत ही जो है ड्रेन आउट हो जाता है through the space between the sand particle. So sandy soil tend to light, इसीलिए जो सैंडी सॉइल होती है वो हल्की होती है, well aerated and rather dry. अब उसमें पानी बिल्कुल भी नहीं रुकता है तो ये कैसी हो जाती है, वेल एरेटेड मतलब हाँ, एयर, इसके बीच में एयर होती है, एंड रेदर ड्राई, और बहुत जल्दी ड्राई हो जाती है। Clay particles begin much smaller, और जो क्ले, अब जो क्ले सॉइल है उसके जो पार्टिकल्स होते हैं वो बहुत छोटे होते हैं, पैक्ड टाइटली टुगेदर, और उसके जो पार्टिकल्स होते हैं क्ले सॉइल के वो जो है आपस में एकदम पास पास में होते हैं, leaving little space for air, उनके बीच में स्पेस तो होता है लेकिन एयर के लिए उनके बीच में स्पेस थोड़ा कम होता है, किसके कंपैरिजन में, सैंडी सॉइल के कंपैरिजन में। Unlike sandy soil, water can be hold in the tiny gaps between the particles of the clay. अब अनलाइक सैंडी सॉइल मतलब जैसा कि हमने सैंडी सॉइल में देखा था वैसा जो है क्ले सॉइल में नहीं होता है। Water can be held in the tiny gaps between the particles of the clay. जो क्ले के बीच में जो छोटे छोटे से टिनी पार्टिकल्स हैं उनमें जो है पानी रुक जाता है। So clay soil have less air, इसलिए क्ले की सॉइल, जो क्ले वाली सॉइल है उसमें एयर जो है थोड़ी कम होती है। अब देखते हैं, so clay soil have less air, तो जो हमारी क्ले सॉइल है उसमें जो है एयर जो है बहुत कम होती है, but they are heavy as they hold more water. अब इसमें क्या होता है, क्ले सॉइल में जो है वाटर जो है ये होल्ड कर लेती हैं क्योंकि इनके बीच में जो है गैप कम होता है, और वाटर जब ये होल्ड कर लेती हैं तो क्या हो जाती है, ये हैवी हो जाती है। अगर इसमें वाटर डाला जाता है, अगर इसमें वाटर डाला जाता है तो ये हैवी हो जाती है, और अगर सैंडी सॉइल में वाटर डाला जाता है तो वो निकल जाता है, इसलिए सैंडी सॉइल जो है वो लाइट वेट की होती है। The best top soil of growing plant is loam. अब ये जो लूमी सॉइल होती है वो हमारी जो है प्लांट ग्रो के लिए बहुत अच्छी होती है। Loamy soil is a mixture of sand and clay. अब ये अच्छी क्यों होती है, क्योंकि लूमी सॉइल में सैंड और क्ले दोनों ही होते हैं, मतलब ये जो है दोनों सॉइल का जो है मिक्सचर होती है। And another type of soil particles known as silt, और एक और भी अदर टाइप की जो है सॉइल होती है जिसको हम सिल्ट बोलते हैं।
Silt occurs a deposit in river bed. ये कहाँ पे पाई जाती है? रिवर बेड्स में पाई जाती है। The size of the silt particle in between those of sand and clay, मतलब इसका जो साइज होता है पार्टिकल्स का वो सैंड और क्ले के बीच में होता है। The loamy soil also has humus in it. जो लूमी Soil होती है उसमें बहुत ह्यूमस होती है। It has the right water holding capacity for the growing of plant. तो इसमें जो है वाटर होल्डिंग जो कैपेसिटी होती है लूमी Soil में वो प्लांट के हिसाब से बिल्कुल ठीक होती है, मतलब इसमें प्लांट जो है वो अच्छे से ग्रो कर जाते हैं। अब बूझो यहाँ कह रहा है I wants to know what kind of soil should be use to making matkas and surahi. यहाँ पे अब एक्टिविटी 3 में है, अभी इसका आंसर मैं आपको आगे बताऊंगी। फिर है activity 9.3, collect sample of clay, loamy and sandy soil. अब इस एक्टिविटी में हमको लूमी Soil, क्ले Soil और सैंडी Soil के कुछ जो हैं वो सैंपल कलेक्ट करने हैं। Take a fist full of soil from one of your sample. अब एक एक मुट्ठी जो है हर एक Soil से हमें सैंपल ले लेना है। रिमूव एनी पेबल्स, रॉक और ग्रास ब्लेड्स फ्रॉम इट। अगर इसमें किसी भी तरह के कोई पत्थर, रॉक्स या फिर ग्रास वगैरह हो तो उसमें से हटा देना है। Now add water drop by drop, और जो वाटर को जो है धीरे धीरे डालना है। एंड नीड द Soil, और जो है Soil को मतलब उसको जो है हाथ से मलना है, जैसा कि फिगर 9.1 के ए में दिखाया गया है। अभी मैं आपको फिगर दिखाती हूँ। Just add just enough water. अब उसमें जो है एकदम जितना सही पानी हमें चाहिए उतना ही ऐड करेंगे। So that a ball can be made from it, जिससे कि हम इससे बॉल बना सकें। But at the same time it should not be sticky, लेकिन हमको इसमें पानी उतना ही मिलाना है कि ये स्टिकी ना हो, मतलब ये चिपके नहीं। हाँ, तो अब हमें क्या देखना है कि इस उतना ही हमको वाटर मिलाना है जिससे कि वो स्टिकी ना हो। Try to make a ball. अब इसकी हम बॉल, बॉल बनाने की कोशिश करेंगे from the soil. On a flat surface roll it, और फ्लैट सरफेस में इसको रोल करेंगे into the cylinder, cylindrical form में, जैसा कि 9.4 के डी में दिखाया गया है। Try to make a ring from this cylinder, और फिर इस सिलेंडर को घुमा के इसके रिंग बनाने की कोशिश करेंगे। Repeat this activity with other sample, और जो दूसरे सैंपल हमने लिए हैं उससे भी हम यही सेम एक्टिविटी करने की कोशिश करेंगे। Does the extent to which a soil can be shaped indicate this type. तो किस Soil से हम इस तरह की शेप बना सकते हैं। Can you suggest which type of soil would be best for making pots, toys and statues. तो अब हम क्या बता सकते हैं कि किस तरह की Soil जो है वो स्टैचू, पॉट्स और टॉयज़ बनाने में यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो है इसका आंसर होगा क्ले Soil. मतलब क्ले Soil का यूज़ हम पॉट, टॉयज और स्टैचू बनाने में कर सकते हैं, जो कि यहाँ पे अभी बूझो ने क्वेश्चन किया था। अब इसी का जो है यहाँ पे हम देखते हैं, यहाँ पे इस अभी जो हमने पढ़ के बताया आपको कि Soil लेनी है, उसको जो है बॉल फॉर्म में बनाना है, फिर उसको रोल आउट करना है, ठीक है, रोल आउट करके रिंग फॉर्म में बनाना है, जिससे कि अगर ये सारी शेप हम बना सकते हैं, मतलब इससे क्या कर सकते हैं हम, हम कोई भी इसको शेप दे सकते हैं, ठीक है। इसी तरह जो जो हमने और भी सैंपल लिए हैं उसको कर करके देखेंगे क्या उसकी हम इसी तरह की शेप बना सकते हैं। तो आज के वीडियो में हम इसका चैप्टर का यहीं तक जो है पार्ट डिस्कस करेंगे। अपने नेक्स्ट वीडियो में इसके आगे का जो है प्रॉपर्टी ऑफ the Soil यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे। वीडियो को अच्छे से देखिएगा, अगर कहीं पे भी कोई प्रॉब्लम लगती है तो आप वो मेरे साथ डिस्कस कर सकते हैं। Thank you.